किस तरफ आना है ये और भी लोगों को दिखाएंगे इसलिए इस तरफ खड़े रहना है एक बार जोरदार नारा लगाएंगे इंकलाब मनपरासीन इस विदानसवा चेत्र से सोना से हमारे कैंडिडेट धर्मेंद्र खटाना जी और आपकी मुहबद आपका प्यार आपका जुनून आपका जज़बा देखकर मुझे यकीन हो गया है कि धर्मेंद्र खटाना हर्याना की विदानसवा में पहुचने जा रहे हैं धर्मेंद्र खटाना को आप लोग यहां से जिताने जा रहे हैं साथियों और दोस्तों बहुत खुसी की बात है कि आपके इस छेत्र के मेवाद के मशूर युवा गायक अस्लम भाई ने भी आज आम आदमी पार्टी का दामन थामा हैं आज तमाम पार्टियां इस चुनाओ के मैदान में हैं किसी के बारे में ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है दस साल से भारती जंता पार्टी का सासन हर्याना में है इस दस साल के अंदर किसकी हालात बदले किसकी जिन्दगी में बदलाव आया अगर आप सोचोगे तो चुनाओ में सही निर्ने ले पाओगे इस दस साल के अंदर अगर भारती जंता पार्टी के जूट को याद करोगे प्रधान मंत्री और बीजेपी के जूट को याद करोगे तो याद कर लेना देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जो कहते हैं हम डबल इंजन की सरकार चला रहे हैं मोदी जीने 2014 में आप से वादा किया था हम को जिता दो दो करोन नोकरी हर साल देंगे नोकरी दो करोन मिल गई क्या? जो और से बोलिये मिल गई क्या? नोकरी मिल गई? नोकरी के नाम पे आप से झुट बोला मोदी जी ने कहा बी जे-पी को जिता दो महगाई कम कर देंगे पिक्रोल 110 रुपै का भी का डीजल 100 रुपै का भी का सिलिंडर बारा सो को भिका सरसो का तेल धाई सो रुपए लीटर भिका प्याज दो सो रुपए किलो भिकी डाल तीन सो रुपए किलो भिकी महंगाई आस्मान पे पहुचाने का काम किया भारती जंता पार्टी ने दूसरा जूट आपसे बोला और तीसरा आपसे क्या वादा किया था क्या वादा किया था बीजेपी वालों ने कहा था हमको जिता दो इतना काला धन लाएंगे इतना काला धन लाएंगे ट्रैक्टर पे लाद के लाएंगे हवाई जहाद पे लाद के लाएंगे बैल गारी पे लाद के लाएंगे इतना काल अधन लाएंगे कि हर आदमी के खाते में कितना जमाँ हो जाएगा जोड़ से बोलिए जोड़ से बोलिए पंद्रा लाक, पंद्रा पैसे आये आपके खाते में, आये क्या, आगे क्या, वो पीछे वाले कह रहे हमारा आ आ गया, आ गया, नहीं आया, नहीं आया, तो किसान को कहा, आपके फसल का दाम दो गुना करेंगे, किसान बोले, हमारे फसल का दाम दो गुना कर दो, चार लाठी, फिर बोले, तीन काला कानून लाए हो, इसको वापस कर दो, दस लाठी, आसू गैस के गोले सड़क पे कीले गार दी गई किसानों के किसानों ने साड़े साथ सो किसानों ने आत्म हद्या करने का काम किया किसानों को धोखा देने का काम किया पहलवानों ने कहा हमको हमारा हक दे दो पहलवानों को दिल्ली की सड़कों पे घसीद घसीद के पीटा गया तो इसलिए मैं आपसे कहने आया हूँ ये भारती जनता पाटी है भारती जनता पाटी ने किसानों को धोका दिया नौजवानों को धोका दिया महंगाई के नाम पर इस देश की माताओं बेहनों को हर्याना के लोगों को धोका दिया तो भारती जनता पार्टी धोके बात पार्टी है ये भारती जनता पार्टी नहीं है ये भारती जुटा पार्टी है जुट बोलने वालों की पार्टी जूट बोलने का काम करते हैं एक भी वादा आपसे पूरा नहीं किया और क्या योजना लेके आए अगनी वीर योजना अगनी वीर योजना क्या है भारत की सेना को ठेके पे रखने का काम भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने किया भारत की सेना हमारे लिए गौरों का विसे है भारत की सेना हमारे लिए गर्व का विसे है हर्याना का नौजमान दिन में सुबा से चार बज़े उठके परिश्रम करता है दोड़ता है मेनत करता है अपने सरीर को तैयार करता है सीमा पर लडाई लड़ता है और कहता है अगर भारत के लिए जरूरत पड़ी तो मैं अपने प्राणों की आहूती दे कर भारत माता की रक्षा करूंगा भारत की सेना को नरेंद्र मोधी की सरकार ने ठेके पर रखने का काम किया भारती जन्ता पार्टी ने सेना के साथ भी गड़दारी करने का काम किया अगर आम आदमी पाटी सत्ता में आती है तो हम ये अगनी वीर योजना कुड़े दान में डालने का काम करेंगे अगनी वीर योजना को खत्म करने का काम करेंगे अभी मैं बात कर रहा था लोगों ने बताया हर्याना में 300 स्कूल बंद कर दिया बीजेपी वालों ने खटर ने और नाइब सिंग सैनी की सरकार ने बीजेपी वालों ने 300 स्कूल बंद कर दिया सरकारी एस्पताल बंद कर दिये ठाने में जाए तो आपकी बात सुनी नहीं जाती रिश्वत वांगी जाती है चाहता हूँ ये मुलक हम सब का है हिंदू का भी है مسلمان का भी है सिक का भी है इसाई का है 144 करोर लोगों का ये मुलक है ये लगाई की बात करते हैं जगड़े की बात करते हैं कभी नयवात में जगड़ा करो कभी सोनी पत में जगड़ा करो कभी गुड़गां में जगड़ा करो अरे भाजपा वाले ये भारती जगड़ा पाटी है जगड़ा पाटी इनको इस बार हटा देना सत्ता में से इनको इस बार सत्ता से बेदखल करने का काम करना है मौपत की बुनियाद पे हिंदुस्तान आगे बढ़ेगा हिंदु मुसल्मान को आपस में बाट के नहीं बढ़ेगा अभी एक बिल लेके आए हैं बीदे पीवाले आपकी जमीनों पे कबजा करने के लिए अभी एक बिल लेके आए हैं वब बोड का बिल वब बोड संसोधन के नाम पे ये जमीने कबजा करके नरिंदर मोदी अपने दोस्त अडानी को देना चाहते हैं लेकिन जब तक आम आदमी पार्टी है जब तक हम लोग हैं हम जमीनों को कबजा नहीं करने देंगे हम इसके लिए लडाई लडने का काम करेंगे प्ल के बारे में सोचना पड़ेगा आपको इंदुस्तान के भविस्ट के बारे में सोचना पड़ेगा मेवाद के लोगों आपको अपने बच्चों के बारे में सोचना पड़ेगा किस के हाथ में आपके बच्चों का भविस्स सुरक्षित है क्या कांग्रिस के हाथ में सुरक्षित है क्या बीजेपी के हाथ में सुरक्षित है क्या चोटाला के हाथ में सुरक्षित है नई इन सारी पार्टियों ने आपको धोखा देने का कम किया है मैं यकीन के साथ कहना चाहता हूँ हर्यारा में अगली जो सरकार बनेगी उसका रिमोट कंट्रोल अर्विंद केजरिवाल के हाथ में होगा केजरिवाल के बगएर कोई सरकार नहीं बनेगी आमाद्मी पार्टी के बगएर कोई सरकार नहीं बनेगी और आमाद्मी पार्टी की जो सरकार बनेगी उस सरकार में हमारे भाई धरमेंदर खटाना को आपको भेजना है बेजोगे की नहीं बेजोगे हाथ उठागे बताओ बेजोगे की नहीं बेजोगे मुझे छे महीने जेल में रखा मनिस से सौधिया को सत्रा महीने जेल में रखा सतेन जेल अभी भी जेल में है यह आम आद्बी पीजेपी से लड़ रही है मौदी से लड़ रही है अमिश्शा से लड़ रही है खटर से लड़ रही है नाप सिंग से लड़ रही है, साही से लड़ रही है, जल्म से लड़ रही है, जात्की से लड़ रही है और हम जीतेंगे आपको सुनारा भविस्त देने के लिए आतर की सत्तर विधान सवा जीते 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 कर वहाँ पर फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे केजरिवाल और हर्याना के अंदर जो सरकार बनेगी उसका रिमोट कंट्रोल केजरिवाल के हाथ में होगा और केजरिवाल के हाथ में अगर रिमोट कंट्रोल होगा तो पहला काम होगा हर्याना के अंदर बेहतरीन स्कूल आपके बच्चों के लिए बनवाया जाएगा और सिक्षा पूरी प्रैके से फ्री होगी हर्याना में फ्री होगी दूसरा कम होगा मुहला क्लीनिक बनवाया जाएगा अस्पताल पनवाया जाएगा और इलाज हर्याना में पूरी तरीके से फ्री होगा तीसरी प्रात्विक्ता होगी हमारे माता और बेहनों के लिए बस की यात्रा फ्री होगी और हमारे नौजवानों को एक-एक नौजवानों को नौकरी देने का काम अर्विंद केजरिवाल आम आदमी पार्टी और हमारे भाई धर्मेंद्र खटाना जी आपकी लड़ाई लड़ने का काम करेंगे इसलिए आपसे कहना चाहता हूँ जाडू याद रख जाडू बहुत काम की चीज़ है उतारने के लिए जाडू चलाओगे कि नहीं चलाओगे बताओ जाडू चलाने के लिए तयारो तयारो तो 5 अक्टूबर को हमारे इंद्र खटाना जी को जाडू पे बटन दबाके इनको जिता देना अरविंद केजरिवाल जी को मजबूत कर देना यहाँ पर जितने वादे अरविंद केजरिवाल ने किये है वो सारे के सारे वादे पूरा करने का काम केजरिवाल जी करेंगे मैं चाहता हूँ पीछे तक हाथ उठा के यकीन दिलाओ कि खटाना जी को आप यहाँ से जिताने जा रहे हो मैं आप सबका दिल की गहराईयों से सुक्रिया अदा करना चाहता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत आप सबका बहुत बहुत सुपकामना है आपको बहुत बहुत बदाए, इंकलाब, इंकलाब, जिन्दाबद, इंकलाब, जिन्दाबद,